आइए एक दूसरा प्रश्न हल करें। प्रश्न आपके सामने है। चलिए अब इसका हल देखें। रेखा POQ पर किरण OS से प्रारंभ करें। अभिगृहित एक के द्वारा हम जानते हैं कि कोण POS प्लस कोण SOQ बराबर है 180 डिग्री के, इसे पहला समीकरण माने। आइए इस समीकरण को एक जगह लिख लेते हैं। और कोण POS बराबर है x के, यह हमें दिया गया है। समीकरण एक को हम लिख सकते हैं x प्लस कोण SOQ बराबर 180 डिग्री। इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। कोण SOQ बराबर 180 डिग्री माइनस x, इसे दूसरा समीकरण मानते हैं और इसे भी एक तरफ़ लिख लेते हैं। किरण OR कोण POS को समद्विभाजित करती है, इसलिए कोण ROS बराबर होगा हाफ़ इंटू कोण POS के, जिसे हम लिख सकते हैं कोण ROS बराबर हाफ़ इंटू एक्स, जिससे हमें मिलेगा x अपॉन टू। इसे तीसरा समीकरण मान लें। इस समीकरण को भी एक जगह लिख लेते हैं। किरण OT कोण SOQ को समद्विभाजित करती है, इसलिए कोण SO2 बराबर होगा हाफ़ इंटू कोण SOQ के, जिसे हम लिख सकते हैं half into one eighty degree minus x. इसे दूसरा समीकरण मानते हैं। कोण SO2 बराबर है 90 डिग्री माइनस एक्स अपॉन टू के, इसे चौथा समीकरण मानते हैं। इन सभी समीकरण को एक जगह लिख लेते हैं। अब हम जानते हैं कि कोण ROT बराबर है कोण ROS प्लस SOT के, ये हमें दिया गया है। समीकरण तीन और चार से हम लिख सकते हैं कोण ROT बराबर x upon two plus bracket में 90 degree minus x upon two, जिसे हल करने पे हमें ROT मिलेगा 90 डिग्री।